Welcome to college option. और जैसा कि कई सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि भैया punjab engineering college Chandigarh के ऊपर एक वीडियो बना दीजिए, उसकी कट ऑफ क्या रहती है, उसकी पैकेज क्या रहती है, कैसा कॉलेज है, तो उसी के ऊपर हम लोग ये वीडियो है, यानी ये punjab engineering college के चंडीगढ़ के ऊपर वीडियो है। इस पूरे वीडियो में हम जो देखने वाले हैं, ज़्यादातर हम यानी ranking के बारे में बात करेंगे, Placement Scenario के बारे में बात करेंगे कि क्या ब्रांच वाइज क्या प्लेसमेंट रहता है, उसकी हाईएस्ट पैकेज क्या है, एवरेज पैकेज क्या है, मीडियम पैकेज क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, और कट ऑफ क्या रहती है, और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि कॉलेज कैसा है। तो दोस्तों चलिए हम अपने वीडियो का सफर शुरू करते हैं। बात करें इसकी NIRF ranking की तो 78 रैंक है सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस में। जैसे अगर आप जानते होंगे तो NIT Jamshedpur की ranking 101 के आसपास है, लेकिन इसकी ranking 78 है, यानी ये NIT Jamshedpur से ज़्यादा अच्छा है अकॉर्डिंग टू NIRF, ठीक है। कैंपस साइज की अगर मैं बात करूँ तो 146 एकर्स का कैंपस साइज है। इस्टेब्लिशमेंट की अगर बात करूँ तो 1921 में इस्टेब्लिश हुआ था, यानी काफ़ी पुराना कैंपस है इसका। और कई सारी बिल्डिंग इसकी 60 ईयर्स 50 ईयर्स पुरानी है। एडमिशन प्रोसीजर की बात करूँ तो JEE mains के थ्रू ही का एग्जाम देना होता है। और इसका जो काउंसलिंग होता है दो तरीके से होता है, एक होता है कसाब के थ्रू और एक होता है जोशा के थ्रू। जो जोशा जो अभी चल रहा है इस समय, और कसाब तब होता है वो स्पॉट राउंड के लिए होता है, यानी जब सारी सीटें भर जाती है, यानी कुछ सीटें जब बच जाती है जोशा के अंदर, सारे काउंसलिंग खत्म यानी पूरा राउंड खत्म होने के बाद, तब फिर कसाब करवाया जाता है, कसाब की काउंसलिंग, तो उसके थ्रू भी एडमिशन लेती है। बात करूं प्लेसमेंट की, तो प्लेसमेंट यानी इसका एवरेज पैकेज की अगर मैं बात करूं पूरे कॉलेज का तो 7 to 8 lakh है, क्योंकि कई सारे ब्रांचेज है इसमें। एंड हाईएस्ट पैकेज की अगर मैं बात करूं तो इस साल का जो 2019 का हाईएस्ट पैकेज रहा वो 42 लाख पर एनम रहा। वैसे 2018 का ही स्टेट्स हमारे पास ज़्यादा है, 2019 का बस ये मिला कि CSC में 42 लाख गया था हाईएस्ट पैकेज, जबकि 2018 में 34 लाख हाईएस्ट पैकेज था, और उससे पहले 27 लाख का पैकेजेस थे हाईएस्ट पैकेज 2017 और 2016 के अंदर। मीडियन पैकेज की बात करूं तो 6.5 लाख पर एनम है। मीडियन का मतलब है, एक तो आपने एवरेज देख लिया जो हाईएस्ट प्लस लोएस्ट को करके कर देते हैं। मीडियन मतलब 50 to 6 यानी 50% ने ज़्यादातर बच्चों को क्या मिला है पैकेजेस, यानी 50% से अब बच्चों को या 50% या 40% बच्चों को जो सैलरी ऑफर हुई है वो 6.5 लाख की हुई है, यानी 6.5 लाख का पैकेज ऑफर हुआ है उनको कॉलेज के अंदर। मिनिमम पैकेज की अगर मैं बात करूं तो जो प्लेसमेंट लगी है वो 3.25 लाख पर एनम की लगी है। ओवरऑल प्लेसमेंट 92% का है, CS का प्लेसमेंट 100% है इनका।
सिविल की प्लेसमेंट की अगर मैं बात करूं तो 85 से 90% है। काफ़ी बच्चों का ये रहता है कि भैया अगर मैं इसमें सिविल लूँ तो कैसा रहेगा, तो उनके लिए मैं ये बता दूं कि इसमें 90% यानी अगर 100 बच्चे एडमिशन ले रहे हैं तो 85 से 90% बच्चे प्लेस हो जाएंगे सिविल ब्रांच में, जो कि अपने अंदर ही काफ़ी अच्छी चीज़ है। वैसे जनरली सिविल का भी कम चल रहा है इस समय। और एवरेज पैकेज की अगर मैं CSC की बात करूँ, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के, तो 9 से 10 लाख के बीच में है एवरेज पैकेज, क्योंकि इसका हाईएस्ट पैकेज काफ़ी ज़्यादा चला जाता है, 42 लाख पर एनम चला जाता है। और ऐसे भी सिविल में 17.5 लाख गया है हाईएस्ट पैकेज, लेकिन वो नॉन यानी टेक में नहीं, कोर में नहीं गया है, किसी और में गया है। फीस की बात करें तो एक साल की 1.65 लाख रुपीस फीस है। अच्छा, आपने ये देख रहे होंगे पिक्चर में, ये उसकी बिल्डिंग है, उसको साइड में ये हेलीकॉप्टर से वहाँ पर रखा जाता है इंडियन एयरफोर्स का। हॉस्टल और मेस फीस की बात करूँ तो 68,000 रुपीज़ पर ईयर है। और ये ब्रांच है और आपकी हाईएस्ट पैकेजेस है। अच्छा, कई बच्चों का ये रहता है कि भैया कॉलेज कितना अच्छा है, तो किसी भी कॉलेज को जानने के लिए कि कितनी ज़्यादा वैल्यूएबल है अगर वो पुरानी है तो उसमें ये आप चेक करें कि क्या उस कॉलेज में PSUs आती हैं। PSU यानी वो यानी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग फर्म्स होती है इंजीनियरिंग की, तो इसके अंदर आती हैं कई सारी, यानी नवरत्न कंपनियां आती हैं, नवरत्न भी कहा जाता है PSUs को। जैसे अगर आपको PSU के अंदर यानी किसी भी गवर्नमेंट कंपनी के अंदर, जैसे इसके अंदर ONGC है, IOCL आती है, इस तरीके से गेल है, ये सब जो आती है ये सारी PSUs के अंदर आती है। और इस कम से कम अगर मैकेनिकल ब्रांच या प्रोडक्शन ब्रांच को लेगी तो इसका जो सैलरी ऑफर करता है वो 12 लाख पर एनम का करता है, यानी 12 लाख रुपए, और ऊपर से गवर्नमेंट जॉब है, यानी जॉब सिक्योरिटी मिल जाती है एक तरीके से, और कई सारे बेनिफिट्स मिलते हैं वो अलग। तो वो आती है तो उसको चेक करें, जैसे DTU है उसके अंदर आती है, और इसके अंदर भी आती है पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेजेस में। कई कोर ब्रांचेस में अगर मैकेनिकल की बात करूँ, क्योंकि कई बच्चे पूछते हैं भैया मैकेनिकल में कौन कौन सी कंपनी आ रही है यहाँ, तो यहाँ पे वॉल्वो भी आ रही है कंपनी, यानी आप सबने सुना होगा वॉल्वो का नाम, टाटा आ रही है, कई कोर कंपनियां यहाँ पे आती हैं। अब चलिए हाईएस्ट पैकेज की बात कर लेते हैं। एरोस्पेस इंजीनियरिंग में 8.8 लाख पर एनम का है, लेकिन इसकी अगर मैं बात करूँ तो अगर 40 बच्चे अगर इसमें जाते हैं तो एक कट ऑफ निकाला जाता है पहले तो उस कॉलेज के अंदर कि आप उसके लिए एलिजिबल हैं भी प्लेसमेंट के लिए या नहीं। तो 32 बच्चे एलिजिबल हुए थे, तो उसके अंदर से सिर्फ 24 बच्चों का ही प्लेसमेंट हुआ था इसके अंदर एरोस्पेस इंजीनियरिंग में। और सिविल इंजीनियरिंग की अगर मैं बात करूँ तो 17.5 लाख हाईएस्ट पैकेज है, वो भी जो सिविल इंजीनियरिंग के एक बच्चे ने कंप्यूटर साइंस के उससे किया, यानी उसको प्लेसमेंट मिली है कोडिंग के अंदर। कंप्यूटर साइंस में 2018 में 34 का था और इस साल 42 का है, 42 लाख का है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 17.5 लाख हाईएस्ट रहा, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में अगेन 27 लाख हाईएस्ट रहा, मैकेनिकल में 17.5, मेटलर्जिकल एंड मटेरियल में 17.5 एंड प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल में कोर कंपनी का था 7 लाख। यानी कोर कंपनी ने, कोर कंपनी जैसे मैंने बताया ना आपको टाटा, महिंद्रा और वोल्वो, जैसे वोल्वो आती है इसमें, तो उन लोगों ने दे रखा है प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल में 7 का। यानी ये नहीं कि ये बंदा इस प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल का हो और उसने कोडिंग से कर रहा है, ऐसा नहीं है। वो जो कोई ब्रांच है उनकी वहीं पे प्लेस्ड हुआ है, 7 लाख हाईएस्ट पैकेज गया है। अब बात करते हैं कट ऑफ की, PEC Chandigarh की कट ऑफ की। तो काफ़ी अच्छा कॉलेजेस है तो कट ऑफ भी हाई रहेगी इसके अंदर। तो जनरल कैटेगरी की पहले हम बात कर लेते हैं कि जनरल कैटेगरी का क्या कट ऑफ रहता है। तो एरोस्पेस इंजीनियरिंग में ये होम स्टेट वालों का इस साइड और इस साइड आउटसाइड स्टेट वालों के लिए है। और ये जो कट ऑफ है ये 7th round का है, 7th round का है, क्लोजिंग कट ऑफ 2018 का। अभी तो फर्स्ट राउंड का आ चुका है अपना 2019 का, लेकिन ये 2018 का 7th round का कट ऑफ है। तो एरोस्पेस की अगर मैं बात करूं तो होम स्टेट का 37,000 रैंक गया था, जबकि कंप्यूटर साइंस में 11,000 तक की रैंक गई है। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 17,523 की रैंक गई है, जबकि प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल में 53,000 की रैंक गई है। आउटसाइड स्टेट की अगर मैं बात करूं तो एरोस्पेस में 17,000 की रैंक गया है, जबकि कंप्यूटर में 8,432 का रैंक गया है। मैकेनिकल में 41,215 का रैंक गया है, जबकि प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल में 33,000 का रैंक गया है, 33,906 का। इसमें ओबीसी कैटेगरी नहीं है, कॉलेज के अंदर शायद नहीं लेते हैं, और एससी कैटेगरी है और एसटी कैटेगरी के अंदर मिलता है इसके अंदर। तो ब्रांच नेम की अगर मैं बात करूँ तो एरोस्पेस में होम स्टेट में 5684, ये कैटेगरी वाइज रैंक है, ये ऑल इंडिया रैंक नहीं है, कैटेगरी वाइज रैंक है। एंड सिविल इंजीनियरिंग में 13,630 गया था, जबकि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 11,262 गया है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 22,372 गया है, प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल में 16,000 जिनकी एससी कैटेगरी में रैंक थी उनको मिला है। होम स्टेट अगर जिनका पंजाब है। आउटसाइड स्टेट की अगर मैं बात करूं तो एरोस्पेस में 4,514, जबकि कंप्यूटर में 2,462 पे क्लोज हो गई थी। वही होम स्टेट में 2049 तक गया था कंप्यूटर साइंस के लिए। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 4,820, जबकि मैकेनिकल में 11,115, ये कट ऑफ गया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए, और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के लिए 9,589। तो जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि कॉलेज काफ़ी अच्छा है, काफ़ी फाइनेंशियल कंपनियां भी आती है, नॉन टेक भी आती है, टेक भी आती है, कोर कंपनीज भी आती है, और सबसे बड़ी बात PSUs आती है। एंड PSUs के अंदर काफ़ी बच्चों का डाउट रहता है भैया इसको करते हैं कैसे। तो जैसे गेट, जब आपका 4 साल की इंजीनियरिंग हो रही होगी, खत्म होने वाली होगी, तो गेट का जो एग्जाम आपको क्लियर करना होगा, और उसके अंदर जिनकी ऑल इंडिया रैंक 500 या 600 के ऊपर होती है उनको एक कॉल लेटर जाता है, यानी जिनका 80 मार्क्स है 100 में से उनको कॉल जाता है, एंड उनका कॉल जाता है और फिर उनको बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए, और उसके बाद ये प्लेसमेंट ऑफर होती है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल College Option को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ हमारा बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको जल्दी से जल्दी सारे अपडेट्स मिलते रहें। हमने ऑलरेडी काफ़ी और कॉलेजेस पे भी वीडियो बना रखा था, आप उसको भी देख सकते हैं, जैसे थापर यूनिवर्सिटी का रिव्यू दे रखा है। और thank you दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।